अब यहां पर देख लिए यह हमने रोज नाम से एक बनाया है और यहां पर हमने diamond pattern कराया है और पूरा प्रोग्राम में दिखा देता हूं यह दिखिए यह कुछ अस तरीके से लिखा गया है इसमें बहुत सारे variable भी मैंने बनाया है यहां एक बाद रिखाता है यहां पर देखिए अगर मैं five एंटर करता हूं तो five number नंबर का diamond pattern प्रिंट हो जाता है यह देखिए यह 5 उपर 5 नीचे यह diamond pattern फ्रिंट हो गया अगर मैं इसको दुबारह से रन कराता हूं और यहां पर मैं 10 करता हूं तो 10 नमबर का diamond pattern print हो जाएगा ठीक है यहां पर click करता हूं और फिर यहां लिखता हूं 10 आप देखेंगे कि 10 पूरा 10 का diamond pattern print हुआ यानि आप गिन सकते हैं यहां पर यहां पर रोग और पॉलम्स की संख्या गिल दीजिए और ये टेन टेन नीचे भी टेन है उपर भी टेन है याने इस तरी के से ये डायमंड पैटर्न प्रिंट हो रहा है